संग्वारी हो जै जोहार एप बीडियो मां बीष ठन चतिस गड़ी मोहारा बताने वाला हाओं साथ में ओकर अर्थ और थोर्म और व्याख्या घलो अव यह मोहारा के प्रेयोग कब और कैसे इस्तिति में करे जा थे यह सब के जानकारी आप मिलना मिल जे ही तब पहला मोहारा है खातू परेता खेती नहीं तद नदिया के रेती आप मन सुने हो हो खातू परेता खेती नहीं तद नदिया के रेती खातू ले तो आप सब पर जीता हो हातु पहले यूरिया, डियेपी, सूपर, पोटासल, फर्जिंग, अब भी बहुत सारा है यहां तक की गुबर खाद घलो तर डोली खेत मार खातु पर थे तबहेच अच्छा उपज हो थे हिसान भाई मनला पता है अब खातु नहीं डाले लका हो थे उकर इस्तिती नदिया नर्वा की रेती समान हो जाते नदिया नर्वा की रेती में उपज दिगबे नहीं करे तो यह मुहारा के प्रयोग जो है हात के महत्यो बर मतलब खेती बर खाती का महत्यो रथे उला बताय बर एकर प्रयोग करे जाते दूसरा मुहाव रहे हावई ताउन ओड़ चाबए नई खाई ताउन जीब चाटए मतलब हने वाला खावई या हर घटिया चीज लखादार थे तो बहुत पच्छता थे और जोन खाई वन नी पाये थे हर नी खाके बहुत पच्छता थे मतलब दूनों इस्तिती में ही वाला पच्छता वर लाग थे तो कछु काम लग करे भी नुकसान हो थे और नी करे ले भी नुकसान हो थे ऐसे इस्तिती में हनाला कहे जा थे कि खावई ताउन ओड़ चाबए नई खाई ताउन जीब चाटए गाके हीरा चोर जोंद्रा चोर धीरे धीरे सेन फॉर एकरर थे शूरू में बारे के खीरा करकड़ी जोंद्रा चोरी करने वाला हर बाद में जाके सेन फॉरे के काम कर थे मतलब दिवार में टोका करेवर धर ले थे तो ये मुहारा के प्रियोग कोई आदमी आर गलत कारी में लिपत हो जाथे अगर गलत कारी जो हे वारदात बढ़ते जाथे तब ये लगतने की खीरा चोर जोंधरा चोर धीरे धीरे सेंद फोरका के खेलो ना जुआ जाको ना कुआ आप मन बड़े बुजिर्गमन के मुहले अक्सर सुने हो हो एला कहत कि खेलो ना जुआ जाको ना कुआ तो एकर अर्थ है कोई आदमी लजुआ खिले के आदत पड़ जा थे तो वहार अपन के जितका जमापुंजी है उला वहार हार सकते एकर पूरा संभावन रथे ऐसे ही कुआ में जाकने वाला हर धोखा से कुआ में गीर सकते एकर भी बहुत संभावन रथे तो विकर अर्बड़े पुजिर का मन बच्चा मनला जो छोटे लएक का रहा थे मुनस्षिक देवर करतें की खेलो ना जुआ जहाको ना कुआ खोटनी भाजी कस खोट खाए ये करार थे हे खोटनी भाजी लग खोट देले वहार नवा पान नवा भाजी उलोते जा थे चला थे और वोई बेचारा लब बार बार मांगते जा थे मांगते जा थे तब बोला करते की खोटनी भाजी कस खोट के खादा रहा थे करते हे ये महारा के ऐसे में प्रयोप कर जा थे गधा के मुर्मा सिंग गधा के मुर्मा सिंग हो थे का नए होई ऐसे ही मुरुक आदमी के भोले मुर्मा सिंग नए रहे तब भोले आदमी लग करते आदमी लही करते की गधा के मुर्मे सिंग करके तो कैसे आदमी लेकत हैं जोन आदमी हर मुर्खता पूर्ण बात करते जैसे कचुचीज हरफ होई के संभखावना ही नहीं रहे वो चीज के बात करते तब लेकत हैं गधातमुण में सिंग गाट मन कवडी नाख्षे दावन दवडी गठरी में फुटी कवडी निये और नाख्षे दायवर कुद पर रते प्रेकरल सहे कि पास में तो फुटी कवडी निये पैसा निये और मन में जो है बिकट अभी लासा है कचु कहीं के बहुत सौक है तो काकरो अवकात नी रहे और बहुत सौक रथे बहुत कचु कहीं के इच्छा पाल के रखे रखे तब लगत थे कि गाट मन कवडी नाख्षे दावन दवडी करते गाउं के जोगी जोगड़ा अन गाउं के सिद्ध मतलब आदमी के मान सम्मान बाहर में ज़्यादा हो थे और बाहर के जैसे कोई समान ये ब्यक्ति गोल गाउं मा आथे तो लब बहुत मान सम्मान मिल थे और वही गाउं में कतको बड़े बिद्वान रहे उपर मान समान नहीं कर जाए आदात नहीं कर जाए तब कर थें कि गाओं के जोगी जोगड़ा आन गाओं के सिद्ध करके गूर खाए और गुलगुला ले परहेज जैसे कोई आदमी गूरला तो खा थे लेकिन वही गुरले बने गुलगुला भजिया ला नई खाय परहेज करते असल में देखा जाये तो वह परहेज नहीं करते वहर ड्होंग करते एलायक्षन उधारने समझे के प्रयास करवो कि जैसे कोई आदमी है गुश में पैसा नहीं लाई लेकिन वही पैसा ला उपहार सोरुपदे देले वहर ग्रहांट कर ले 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 थे मतलब वहर ड्होंग कर थे नाटक कर थे तो ऐसे इस्तिति कभुकभार पैदा हो थे जैसे कोई आदमी है कच्चु चीजला सुईकार कर थे ले ले थे अब उक्रेज जैसे मिलता जुलता चीजला असुईकार कर दे ले बर मना कर दे थे तब कथे कि गुर खाए और गुल गुलाले परहेच कर थे करके गुरू तो गुर रही गे चेला सक्कर हो गई एक करार था है कि गुरू मतलब होते ज्यान देवईया गुरू ले आगे बढ़ जाते तब एला कर थे कि गुरू तो गुर रही गे चेला सक्कर हो गई करके घर का भेदी लंका शेदी मतलब घर के भेदला दुसरा जगा खुलने वाला हर घर वाला मन के जड़ मुल सब नाज कर दे थे जैसे कोई मिले हुए आदमी हर उकर दूसमन से मिलके सब भेदला बता दे थे तब एक अहावत लगत थे और एक अहावत हर सायद विविशन है जब रामभक्त होगे और लंका ढ़ागे तब एह प्रतली थोई से गर का भेदी लंका शेदी घर के मुर्गी दार बराबर एक रर्थ है कचुचीज के दुकाल ने रहने उपर मोल कम हो जाथे उपर किमत घर जाथे तो जैसे कचुचीज है आसान ले मिल जाथे सरल्टा ले मिल जाथे और वस्तु के किमत कम हो जाथे तब कथे की घर के मुर्गी दार बराबर घरे मा नेवरा घरे मा भी लईया नेवरा भी लईगे तो आपस मने जमे तो ऐसे इस्तिती जो है आदमी में भी हो सकत है जैसे दू जन आदमी है जेकर आपस मने जमे आपस मने पटे और एक साथ रते तो दुनों में लड़ाई जहरा कभू भी हो सकती। तो दुनों के पास पास रहे कि काराण जो है या एकी में रहें कि काराण भविश्य में खत्रा उत्पर न होए कि बहुत सम्हाओ न रथे। तो खत्रा लबत लाए बर कथें कि घरे मा नेवराओ घरे मा बिलईया कखे। चट मंगनी पढ़ भिहाओ एक रसीधा अरत है जल्दिल जल्दी काम हर निपढ़ जाए। जैसे कच्चु बात की उतावला पर रथे या काम हर जल्दिल जल्दी निपढ़ जाए का के कथें की चट मंगनी पढ़ भिहाओ। चटकन के का उधार मतलब चटकन की उधारी नहीं रखे जाए। कुनोला बाद में देख ले हूँ का पर छोड़े निप जाए ओकर जवाब तूरन दिये जाथे। चटकन के मतलब होते तमाचा और तमाचा मतलब मार पीठीनी होई बने गोठिया दे ले वो गोठ़ ही एक चटकन की काम कर थे। तो काकरो जो आप तूरन दिये लेकत हैं चटकन के काउधार। चाराना की कुकरी बाराना फुद गवनी। एक करड़ थे है। जैसे कचुचिज की कीमत ले उकर मनम्मत खर्च जादा होगे या उकर देकरिक खर्चा जादा हो जाथे। मतलब कच्छो चीहर बढ़ा कर ले हैं तो थोर बहुत दान कर देले वहर नई सिराए निकम नी हो जाए तो ये मोहारा ला बड़े आदमी ला कच्छो मांगे बर मांगे का जहाने लग आपस में कते हैं कि चीरई के खाए माधान नई सिराए कते चीरई मा कववा आदमी मानावा चीरई चीरगुन में कववा चीरई ला बड़ चतूरे बड़ चाला के कते हैं उसने मन खे मन में नव हर हो थे तो नौ के चाला की बर इलाकत हैं चीरई में कौवा आदमी में नौवा चीक चीक के खा चाहे बोर-बोर के खा ये मोहाराला खुद की चीज़ बर कहे जाते जैसे कचुची या थोरकुन है तो लग चाहबे तो जल्दी जल्दी खा किसी द्वा सकता थास या चाहबे तो थोर-थोर इस्तिमाल कर के बहुत दिन तक पुरो सकता है अवर की चीज़ खुद के है तो चाहे तो इस्तिमाल कर चाहे जहन कर तब इलाक कहे जाते की चीक चीक के खा चाहे बोर-बोर के खा अवर की चीज़ खुद के है अव आखिर महे जिहा जिहा दारभाद तिहा तिहा माधो दास ये मोहाराला स्वार्थी आदमी उगर कहे जाते स्वार्थी आदमी अपन स्वार्थबर अपन के फायदा बर जहां फायदा मिलते हुआ पहुची जाते हैं उक्रवर कतें जिहां जिहां दारभाद तिहां तिहां माधोदास